नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की, नाम है इसका Apgar Score. और हर एग्जाम में एक क्वेश्चन यहाँ से आता ही आता है। तो Apgar Score क्या है, Apgar Score के क्या कंपोनेंट होते हैं और Apgar Score किसको इंडिकेट करता है। मेन क्वेश्चन जो यहाँ से बनता है वो उसके कंपोनेंट से बनता है। तो याद रखिएगा, Apgar Score के बारे में सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यह रहती है कि ये एक स्कोर है जो यूज किया जाता है फॉर नियोनेटल असेसमेंट। किसके लिए यूज किया जाता है? नियोनेटल असेसमेंट के लिए यूज किया जाता है Apgar Score. Apgar Score जो है वो देने का श्रेय जाता है वर्जीनिया अपगार को। किसको जाता है? वर्जीनिया अपगार को जाता है इसका स्कोर देने का श्रेय। और ये जो Apgar Score होता है, इस Apgar Score के अंदर जो स्कोरिंग होती है, जो स्कोरिंग होती है वो मिनिमम स्कोरिंग जो होती है वो आपको ध्यान रखनी है जीरो होती है, और मैक्सिमम स्कोरिंग जो होती है वो टेन होती है। अगर मैं इसके स्कोरिंग की बात करूं तो स्कोरिंग में मिनिमम जीरो है। अगर आपको एग्जाम में पूछ ले कि मिनिमम कितनी होती है तो मिनिमम होती है जीरो। अगर आपको पूछ ले कि मैक्सिमम कितनी होती है तो मैक्सिमम होती है यहाँ पे टेन। मिनिमम जीरो और मैक्सिमम कितनी होती है टेन। अगली इंपॉर्टेंट बात, Apgar Score में हम किसी न्यूबॉर्न बेबी के असेसमेंट करते हैं वाइटल ऑर्गन का। तो इसके अंदर जो असेसमेंट किया जाता है वो असेसमेंट किया जाता है असेसमेंट ऑफ वाइटल ऑर्गन। और वाइटल ऑर्गन कौन कौन से होते हैं तो याद रखिएगा, यहां पे हम असेस करते हैं हार्ट, असेस करते हैं हम लंग्स का, असेस करते हैं हम ब्रेन का। इन वाइटल ऑर्गन का असेसमेंट इस Apgar Score में किया जाता है। मिनिमम मार्किंग जीरो है, मैक्सिमम मार्किंग टेन है। इस Apgar Score में जो नियोनेटल असेसमेंट का ये पार्ट रहता है इसको दो बार करते हैं। एक तो जन्म के वन मिनट पे, one minute of life, one minute of life, and दूसरा करते हैं इसको फाइव मिनट ऑफ लाइफ, जन्म के एक मिनट पे और पांच मिनट पे इस Apgar Score को चेक किया जाता है। अब पूछा यह जाता है कि एक मिनट और पांच मिनट पे दो बार क्यों चेक करते हैं? तो एक मिनट पे जब बच्चा बर्थ हुआ उस समय हमने चेक कर दिया और हमने पता किया कि बच्चा सही है कि नहीं है, और फिर पांच मिनट बाद में दोबारा इसलिए चेक करते हैं ताकि बच्चा खुद को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में एडजस्ट कर पाया कि नहीं कर पाया। पहले बच्चे का जो मदर के वूम में एनवायरनमेंट था वो डिफरेंट था, तो अब वो खुद को बाहर के एनवायरनमेंट में एडजस्ट कर पाया कि नहीं कर पाया, ये एडजस्टमेंट हम यहाँ पे चेक करते हैं। अब मैं इसके कंपोनेंट की बात करूं तो इस Apgar Score के कंपोनेंट के अंदर पांच कंपोनेंट है जिसमें इसके नाम से ही हम इसको डिनोट करते हैं। ए पी जी ए आर में ए का मतलब यहां पे होगा अपीयरेंस, पी का मतलब यहां पे होता है पल्स या heart rate, heart rate. G का मतलब यहां पे होता है ग्रीमेस, ए का मतलब यहां पे होता है एक्टिविटी और आर का मतलब यहां पे होता है रेस्पिरेशन। याद रखिएगा यहां पे जो ये पांच कंपोनेंट है, इसके अलावा और कोई कंपोनेंट नहीं होता है। अपीयरेंस, पल्स रेट या हार्ट रेट, ग्रीमेस, एक्टिविटी और रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन में एफर्ट देखते हैं, रेस्पिरेशन की रेट Apgar Score में कभी भी चेक नहीं करते हैं। ये खास बात है जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। अब मिनिमम मार्किंग हमने बोला जीरो होती है, बीच की मार्किंग एक हो सकती है और मैक्सिमम मार्किंग दो हो सकती है। अब मैं अपीयरेंस की बात करूं तो इसके अंदर हम चेक करते हैं स्किन का कलर। क्या चेक करते हैं? स्किन का कलर चेक करते हैं। और अगर बच्चे के स्किन का कलर वहां पे ब्लू है तो हम नंबर दे देंगे जीरो, और अगर बच्चे के स्किन का कलर वहां पे पिंक है तो हम नंबर दे देते हैं दो। ब्लू स्किन का कलर जीरो है, पिंक हो तो दो नंबर दे देते हैं। और बीच वाला जो नंबर है वहां पे होता है एक्रोसाइनोसिस। एक्रोसाइनोसिस का मतलब होता है कि बच्चे का बॉडी तो होता है पिंक और एक्सट्रीमिटीज होता है ब्लू, इसको हम बोलते हैं एक्रोसाइनोसिस। तो जीरो, एक और दो according to the skin colour हमने नंबर दे दिया, ये अपीयरेंस में देते हैं। अगर मैं हार्ट रेट और पल्स रेट की बात करूं तो पल्स रेट में जीरो नंबर कब देंगे? जीरो नंबर तब देते हैं जब बच्चे की हार्ट रेट जो होती है वो बिल्कुल एब्सेंट होती है। अगर हार्ट रेट एब्सेंट हो तो जीरो नंबर दे देंगे। अगर हार्ट रेट वहां पे लेस देन हंड्रेड हो तो वन नंबर दे देंगे। अगर हार्ट रेट जो है वो more than hundred beat per minute हो तो हम कितना नंबर दे देंगे? टू मार्क्स दे देंगे। तो एब्सेंट, सौ से कम और सौ से ज्यादा, जीरो, वन और टू। तीसरा जो कंपोनेंट है वो है ग्रीमेस। और ग्रीमेस में क्या चेक करते हैं हम? रिफ्लेक्स चेक करते हैं। क्या चेक करते हैं? रिफ्लेक्स। और रिफ्लेक्स चेक करने के लिए बच्चे को स्टिमुलेशन देते हैं। अब आपने बच्चे को स्टिमुलेशन दिया और जैसे ही स्टिमुलेशन दिया और इस बच्चे ने कोई रेस्पॉन्स किया, है ना, बच्चे को आपने स्टिमुलेशन दिया और इस बच्चे ने कोई रेस्पॉन्स किया, कैसा रेस्पॉन्स किया उसके आधार पे हम नंबरिंग देते हैं। अगर बच्चा कोई रेस्पॉन्स नहीं देता है, नो रेस्पॉन्स, तब तो हम कितना दे देंगे? जीरो मार्क्स दे देंगे। अगर बच्चा थोड़ा बहुत मुंह बनाता है, आपने मारा और उसने थोड़ा सा मुंह बनाया, इसको बोलते हैं माइल्ड ग्रीमेस। क्या बोलते हैं? माइल्ड ग्रीमेस। और अगर बच्चा जो है वो एक्टिव क्राई कर रहा है, क्या कर रहा है? एक्टिव क्राई कर रहा है, विगरस क्राई कर रहा है, तो इसको कितना मार्क्स दे देंगे? टू मार्क्स। अगला जो पार्ट है वो है एक्टिविटी। और एक्टिविटी में हम क्या देखते हैं? मसल की टोन देखते हैं। क्या देखते हैं? मसल की टोन देखते हैं। अब मसल की टोन जब हम चेक करेंगे तो जीरो नंबर देंगे जब मसल की टोन वहां पे क्या रहेगी? एब्सेंट रहेगी।
मसल की टोन क्या रहती है? एब्सेंट, एटोनिक मसल रहती है, मसल में कोई मूवमेंट नहीं होते हैं। एक नंबर कब देंगे? जब वहां पे मसल के अंदर मिनिमल फ्लेक्शन हो। क्या हो वहां पे? मिनिमल फ्लेक्शन हो। और दो नंबर कब देंगे? जब मसल जो है उसमें एक्टिव मूवमेंट हो। क्या हो? एक्टिव मूवमेंट हो। तो अगर एक्टिव मूवमेंट हो, अच्छे से मसल मूव कर रही हो तो दो नंबर, थोड़ा फ्लेक्शन हो तो एक नंबर, और बिल्कुल फ्लेक्शन नहीं हो तो जीरो नंबर, थोड़ा फ्लेक्शन एक, good flexion with active movement. अगर एक वर्ड और आता है यहाँ पे गुड फ्लेक्शन, तो अगर गुड फ्लेक्शन है तो भी नंबर कितना चला जाएगा? टू मार्क्स वहां पे चला जाएगा। सिंपल है। और लास्ट हम पॉइंट देखते हैं रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन अगर एब्सेंट है तब तो हम देंगे जीरो नंबर, कोई रेस्पिरेशन चल ही नहीं रहा है। अगर रेस्पिरेशन जो है वो एक नंबर कब देंगे? जब रेस्पिरेशन इररेगुलर हो। कैसा हो? इररेगुलर। और टू मार्क्स कब देंगे? जब रेस्पिरेशन रेगुलर हो। तो अगर रेस्पिरेशन रेगुलर है तो बच्चा जो होता है वो एक्टिव क्राई करता है, तो ये इंडिकेट करता है कि वहां पे रेस्पिरेशन रेगुलर है। तो एक quick revision, appearance, pulse rate, heart rate, grimace, activity और रेस्पिरेशन। अपीयरेंस में blue, acrocyanosis pink, pulse rate, heart rate में absent, less than hundred, more than hundred, और ग्रीमेस में कोई रेस्पॉन्स नहीं, mild grimace, active cry, race activity में absent, minimal flexion, active movement, और रेस्पिरेशन में एब्सेंट, इरेगुलर और रेगुलर रेस्पिरेशन। ये कहलाता है Apgar Score. और इस Apgar Score में जो अब स्कोरिंग करेंगे अपन, उस स्कोरिंग के अंदर अगर बच्चे का स्कोर जो होता है वो एक तो आता है आठ, नौ और दस, तो यहां पे हम रिस्क मानते हैं। और किसकी रिस्क? मॉर्बिडिटी या मोर्टिलिटी की रिस्क जो होती है वो माइल्ड होती है। कैसी रिस्क होती है? Mild risk. अगर स्कोर जो होता है वो चार से लेके सात हो तो यहां पे हम रिस्क मानते हैं मॉडरेट रिस्क। कैसी रिस्क? Moderate risk. और अगर स्कोर जो होता है वो जीरो से तीन हो तो हम यहां पे मानते हैं सीवियर रिस्क, सीवियर रिस्क। याद रखिएगा माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर रिस्क के अंदर, माइल्ड रिस्क वाली कंडीशन के अंदर कोई इंटरवेंशन की जरूरत नहीं है, कोई इंटरवेंशन की जरूरत नहीं है, नो इंटरवेंशन, सिर्फ रूटीन केयर देते हैं, कोई अलग से इंटरवेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपका मॉडरेट रिस्क पे बच्चा है तो इसको हम क्या करते हैं? स्टिमुलेट करते हैं, क्राई करवाते हैं, ऑक्सीजन एडमिनिस्टर करते हैं, उससे पहले सक्शन भी करते हैं। तो सक्शन करो, एयरवे को पैटर्न करो, ऑक्सीजन लगाओ और थोड़ा स्टिमुलेट करो अगर नंबर चार से सात के बीच में है। और अगर नंबर जीरो से तीन के बीच में है, ये बच्चा मॉर्बिडिटी या मोर्टेलिटी की सीवियर रिस्क पे है। और जब बच्चा मोर्टेलिटी की सीवियर रिस्क पे होता है तो यहां पे हमें क्या करना पड़ता है? Neonatal resuscitation, neonatal resuscitation.
क्या करना पड़ता है? नियोनेटल रिससिटेशन करना पड़ता है। तो this is all about Apgar score. Neonatal assessment का एक इंपॉर्टेंट स्कोरिंग सिस्टम है और इसके कंपोनेंट से सवाल बनता है। कंपोनेंट दिए हुए होते हैं, आपको नंबरिंग काउंट करने से सवाल बनता है, टाइमिंग का सवाल बनता है, कब कब असेस करते हैं, और ये Apgar Score में कौन सा स्कोर है, उस पर क्या इंटरवेंशन काम में लेने होते हैं, इससे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो होप सो Apgar Score के बारे में इस वीडियो से आपको क्लियर हो गया है कि Apgar Score क्या होता है। Keep continue and make yourself boost up for examination. Thank you.